सब ब्याह है, शादी है, बीमार है, सब तरह की परेशानी हम इस देश के रहने वाले हैं, सबसे लगाव है। कोई ऐसा ना हो जाए कि किसी का क्षति हो जाए। बीमार है, दूध है, तो सवेरे सबको चाय चाहिए भाई।
किसान में अपनी बुद्धि नहीं है क्या? सरकार ये कहना चाहती है कि देश का किसान बेवकूफ है जो पूरी दुनिया को अन्न भंडारण देता है, क्या वो किसान उसको समझ नहीं है क्या? सरकार इनडायरेक्टली ये कहना चाहती है क्या?
पाँच रुपए का पार्ले है उसकी कीमत है, हमारे धान की कीमत क्यों नहीं है?
नमस्कार, मैं प्रियंका अस्थाना, आप देख रहे हैं the bolti band. किसानों ने आज देश की बोलती बंद कर दी है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग यू पी बॉर्डर पर मौजूद हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से पुलिसिंग की गई है, किसी भी तरह की हिंसा की स्थिति ना पैदा हो। आठ दिसंबर को भारत बंद का ऐलान किया गया है। भारत बंद का असर भले ही ना दिखे, लेकिन जो बॉर्डर्स हैं वहाँ पे पुलिस की मुस्तैदी देखकर तो ऐसा लगता है कि यहाँ पर ज़रूर बंद है। फिलहाल किसान भी जुटे हुए हैं, कई सारे पुलिसकर्मी भी हैं। बात करते हैं किसानों से, किसान खड़े हुए हैं और गन्ना लिए हुए हैं। तो चलिए बात करते हैं। आपका नाम क्या हुआ?
राजपाल शर्मा।
हाँ, तो आज सर भारत बंद है, तो भारत बंद का असर क्या लग रहा है आपको, कैसा असर रहा?
असर पूरा रहेगा, वो तो ग्यारह से तीन बजे तक ना।
ग्यारह से तीन क्यों, समय क्यों ऐसा क्यों चुना? ग्यारह
ऐसा जो चुना के सब ब्याह है, शादी है, बीमार है, सब तरह की परेशानी हम इस देश के रहने वाले हैं, सबसे लगाव है। कोई ऐसा ना हो जाए कि किसी का क्षति हो जाए। बीमार है, दूध है, वो सवेरे सबको चाय चाहिए भाई।
किसान को कह रहे हैं पंजाब का किसान बैठा है, आतंक उग्र आतंकवादी।
कहा तो ये भी जा रहा है, कहा तो सर ये भी जा रहा है कि किसानों को बरगलाया गया है। क्यों? बात तो सुनिए, सवाल तो सुनिए, सवाल तो सुनिए। कहा तो ये भी जा रहा है कि किसानों को बरगलाया गया है कि उनके ये जो एक्ट आए हुए हैं ये तो आप लोग के हित में, मगर आप लोग को बरगला दिया गया है।
पागल है। किसान को बेवकूफ बता रही है क्या सरकार? इनडायरेक्टली आप कह रहे हैं बरगला दिया।
अब सर ने कहा, सर ने कहा, सर ने अभी कहा किसानों को बरगलाया गया है।
किसको जा सकता नहीं, किस बरगलाया बरगलाया किसको जा सकता है?
तब उस जवाब अब सरकार बिल्कुल नहीं मान रही, सरकार ने बिल्कुल नहीं कहा, सरकार ने सरकार ने बिल्कुल नहीं कहा, सरकार ने बिल्कुल नहीं।
सरकार ये मान रही है कि किसान बेवकूफ है। आपने कहा आपने कहा सरकार कह रही है बरगलाया जा रहा है। किसान में अपनी बुद्धि नहीं है क्या? सरकार ये कहना चाहती है कि देश का किसान बेवकूफ है जो पूरी दुनिया को अन्न भंडारण देता है, क्या वो किसान उसको समझ नहीं है क्या? सरकार इनडायरेक्टली ये कहना चाहती है क्या? हम सरकार को कहना चाहते हैं सबसे बड़ी बेवकूफ सरकार है। ऐसे सर्दी में किसान रोड पे पड़ा है और सरकार उन, उसकी बात नहीं सुन रही है। देश का देश का जो अन्नदाता है वो रोड पे पड़ा है, तो सबसे बड़ी सरकार बेवकूफ है।
तो पांच,
सरकार की सोच मर चुकी है,
आप ये बताइए, जो पांच दौर की पांच दौर की बातचीत हुई, पांच दौर की बातचीत से क्या हल निकला? क्योंकि सरकार तो सुन रही है, आपकी बातचीत रखने में दिक्कत हुई या उधर से क्या समस्याएं पैदा हुई?
हमने हमने अपनी बात रखी, आप तीनों बिल वापस ले लीजिए, ये किसान के हित में बिल्कुल नहीं है। वो उसमें कभी कुछ कहते कभी आपने एम एस पी लगा रखा है, एम एस पी पे खरीद कहाँ हो रही है आप ये बताइए? क्यों लड़ रहे हैं हम? इसीलिए लड़ रहे हैं।
कि एम एस पी को आप कानून बनाइए। जब तक आप इसको कानून नहीं बनाएंगे तब तक किसान का भला होने वाला बिल्कुल नहीं है।
तीन बिलों से क्या समस्या हो गई सर? पहले भी तो छह परसेंट ही मंडियों में बिकता था ना, एम एस पी पे सारा तो बिकता नहीं था।
भाई सरकार ने कोई व्यवस्था हमें दी, हमारा तो उसमें भी घाटा है, लेकिन सरकार ने हमें व्यवस्था दे दी, सर, किसान ने फिर भी उसमें हाँ भर दी कि चलो सरकार ने हमें एम एस पी की व्यवस्था दे दी है, कम से कम इसको दुरुस्त तो करिए। आपके सरकारी कांटे नहीं लगते सर, कहाँ जाए किसान? जाता है मंडी में, फिर वो तो, तोल नहीं होती, वापस आता है, उसका दुनिया भर का पैसा डीजल पेट्रोल में ही खर्च हो जाता है, लाने ले जाने में खर्च हो जाता है। आज कहते हैं आज खरीद लेंगे, फिर वो जाता है, फिर वो वापस लेके जाता है। इससे भारी नुकसान किसान को बहुत हो रहा है। आप इसको गारंटी क्यों नहीं बनाते? दिक्कत क्या है सरकार को? क्या सरकार अपने बिचौलियों को लाभ के लिए इसलिए इसको एम एस पी घोषित नहीं कर रही? क्यों सरकार घोषित नहीं कर पा रही कि भाई इसको आप एक कानून बना दीजिए? इसमें दिक्कत क्या आ रही है सरकार को, बताइए।
तो ये आप ये बताइए कि आपकी क्या मांग है कि तीनों कानूनों को वापस लिया जाए,
जी हाँ, तीनों कानून वापस लिए जाएं।
और अगर वापस ना लिए गए अगर वापस ना लिए गए तो क्या होगा?
नहीं वापस लिए गए तो हम बैठे हैं रोड पे, कोई दिक्कत नहीं है।
युद्ध होगा, युद्ध युद्ध होना, महाभारत वाला युद्ध होगा यहाँ पे।
ये तो
अजी किसान पागल है, नहीं नहीं किसान पागल है जो उनका
किसान,
किसान की किसान बैठा है, किसान
बरगला रहे।
आप तो ये तो कहा जा रहा है कि शांतिपूर्ण, सर ये तो कहा जा रहा है कि शांतिपूर्ण प्रदर्शन है, युद्ध की कहाँ से बात होगी?
युद्ध से मतलब आप नहीं समझे, युद्ध से शांति युद्ध, ये शांति युद्ध है। आप देख रहे हैं पिछले बारह तेरह दिन से हम बैठे हैं, हम शांति युद्ध में बैठे हैं। ये शांति युद्ध आप इसको नाम दीजिए, हम शांति युद्ध लड़ रहे हैं सरकार के खिलाफ, कोई वायलेंस नहीं है। बारह तेरह दिन हो गए हमको रोड पे बैठे हुए, सरकार हमारी नहीं सुन रही। हम सरकार को जगा रहे हैं, सरकार जब जागेगी तब हम अपने घरों को जाएंगे, जब सरकार नहीं जागेगी तो हम बैठे हैं।
ग्यारह से तीन का भारत बंद, इस भारत बंद का असर दिखाई दे रहा है। आपने ये समय क्यों चुना और इस भारत बंद का क्या असर रहेगा, क्या लगता है?
देखिए सभी लोग जो भारत के नागरिक हैं, किसी को दूध की आवश्यकता होती है, खाने पीने की चीज़ों की आवश्यकता होती है, तो सुबह सुबह आप जानते हैं कि सारी चीज़ें आपूर्ति हो जाएगी। उसके बाद हमारा बंद शुरू है, और बंद तो शुरू है, अभी भी शुरू है बंद तो बंद तो हम चल ही रहे हैं बंद में। तो भाई किसान के लिए तो बंद ही है, अपनी खेती छोड़ के अपना नुकसान करके यहाँ बैठा है।
क्या नाम हुआ सर आपका?
मेरा नाम दिनेश शर्मा है।
जी दिनेश जी, बताइए कि अगर ये तीन बिल वापस ना हुए तो इस तरह से चक्का जाम रहेगा, कैसे निकलेंगे हम लोग?
मैं मैं आपको ये बता दूं भाई, आप सरकार से गुहार लगाइए ना, आप भी लगाइए, हम भी, आप भी तो सरकार को बताइए भाई।
कोरोना चल रहा है। बिल्कुल लगा रहे हैं सर, ल, सर गुहार लगाने के लिए ही तो यहाँ कैमरा।
बताओ, जब भाजपा हैदराबाद में इलेक्शन होता है तब तो वहाँ रैली करती है एक एक लाख की। अरे हम पागल हैं, हम बरगला दिए। सरकार है तो दो किलोमीटर की दूरी पर आती क्यों ना है? हैदराबाद चली जाएगी एक मेयर का इलेक्शन में,
दिल्ली में एंट्री ना मिली, इस पे क्या कहेंगे?
क्यों ना मिलेगी?
क्या जाबर है?
जाएंगे, पक्का जाऊंगा, आज ना कल जाऊंगे।
छब्बीस किसान छब्बीस जनवरी की परेड करेगा इन ट्रैक्टरों से मखमली सड़कों।
आपको ऐतिहासिक परेड मिलेगी।
छब्बीस जनवरी तो अभी दूर है सर।
हाँ तो तभी तक रहेंगे।
लंबी लड़ाई के लिए आए हैं हम, लंबी लड़ाई के लिए आए हैं।
यदि
हम लंबी लड़ाई के लिए आए हैं। सरकार अगर चाहती है कि हमारी नहीं सुनेगी, हम पूरा सुनाएंगे। सरकार को कोई घर वापस नहीं जा रहा।
एम एस पी की बात हो रही है कि कहा जा रहा है एम एस पी खत्म कर दिया, एम एस पी खत्म कर दिया। सरकार कह रही है एम एस पी नहीं खत्म किया, पी एम नरेंद्र मोदी अपनी कॉन्फ्रेंस में कह रहे हैं नहीं खत्म किया,
एम एस पी खत्म नहीं किया, हम ये मान रहे हैं, लेकिन एम एस पी पे खरीद तो नहीं हो पा रही।
पांच रुपए का पाले हैं उसकी कीमत है, हमारे धान की कीमत क्यों नहीं है?
अजी हम यूँ कह रहे हैं सरकार से हमारा भला मत करो, हमारा भला मत करो,
क्यों नहीं है? किसान का है ना वो वो किसान का, वो व्यापारी का पांच रुपए का पाले हैं, उसके पांच रुपए कितने
तो आपको आपके धान की कीमत नहीं मिल रही है।
कीमत
कीमत ना गेहूं की मिल रही ना किसी चीज की। हम सरकार से ये कह रहे हैं हमारा भला मत करो।
दिया खरीद
पहले तो वे चुपचाप रहे, सात साल में ये झूठ बोल रहे हैं। पंद्रह पंद्रह लाख रुपए आपके खाते में आ गए, पंद्रह लाख आपके खाते में आ गए, पंद्रह लाख काला धन आ गया, किसान की आय दुगनी हो गई।
कहाँ से लूट के लाओगे
तो हम तो ये कह रहे हैं हमारा भला मत करो, हमें ऐसे ही रहने दो।
ऐसे ही रहने दो तो ऐसे ही तो है सर, ऐसे ही तो है।
दे, देश
अच्छा सर ये बताइए, आप एक बार एक बार आपने बोला था बीच में कि खालिस्तान की एंट्री हो गई, मैं सर से बात करने लगी, क्या कहना चाह रहे हैं?
मेरा कहना यह है कि जी खालिस्तानी बता रहे हैं, पाकिस्तानी बता रहे हैं, तो जरा कहाँ गई खुफिया एजेंसी?
सरकार का फेलियर है ये, सरकार का फेलियर है।
खुफिया एजेंसी कहाँ है इनकी? क्यों नहीं देख रही है खालिस्तानी कौन है?
अगर खालिस्तानी पाकिस्तानी रोड
क्यों नहीं देख रही पाकिस्तानी कौन है? क्यों नहीं देख रहा? तो क्या हुआ? ये फेल है अपनी जगह। जब इनकी सारी गोपनीय विभाग फेल है तभी तो कह रहे हैं खालिस्तानी। एक को पकड़ के दिखा देंगे खालिस्तानी है, पाकिस्तानी है।
कहाँ से हैं सर आप? सर कहाँ से आप?
मैं राजपाल शर्मा अलीगढ़ से राष्ट्रीय महासचिव हूँ।
अलीगढ़ से।
देश की रक्षा करता है जवान, जो देश की रक्षा करता है वो किसान के घर पैदा होता है और किसान सीमा के लिए तैयार करता है जवान।
जय जवान जय किसान, क्या कहते हैं?
जय जवान जय किसान,
जय जवान किसान और किसान
हम कहना चाहते हैं
जो पुराना नारा था जय जवान जय किसान, उसको भी तोड़ मरोड़ के जय जवान और जय श्री राम कर दिया। तो किसान सबसे भी
जय श्री राम से क्या समस्या हो गई सर?
नहीं, जो किस, किसान सब था वो तो हट गया। अच्छा, दूसरी बात, भाजपा प्रवक्ता जी का कल इस वार्ता में जो बाइक में था कि किसान को रहना रही है, नहीं तो अपना देश छोड़ के चला जाइए। तो
देश हमारा है, हमारे रहेगा।
चले जाए।
वो नहीं रह पाएंगे जी, ये देश हमारा
आज जो लड़ाई है, आज
मंत्री या संतरी पांच साल
जय श्री
ये जवान और किसान का है। जो भाजपा प्रवक्ता बोल रहे हैं कि देश छोड़ के चले जाइए, उनको समुद्र में डुबा देंगे।
कौन प्रवक्ता बोला है सर?
भी बोल रहा है, कल किसी प्रवक्ता ने बोला था, भाजपा के प्रवक्ता ने, उनका ज्यादा दिमाग ये देश जवान और किसान का है, ये देश हाँ,
ये देश तो किसानों का है, किसानों का है, किसान प्रधान देश है सर। किसान
रहे, बाबा रहे, दादे रहे, हमारा देश है, हम रहेंगे।
क्या धोखा क्या धोखा क्या धोखा दिया?
पुरानी सरकारों ने धोखा दिया, इसीलिए तो लाए थे बदल के।
आपने वोट किया था, आपने मोदी जी को वोट किया था।
किसान का सहयोग नहीं इस, हाँ बिल्कुल मोदी जी को वोट किया और उस वोट का हमें ये हसर मिल रहा है। अब हमें दुख हो रहा है कि हमने कहाँ क्या कर दिया, अपना वोट को डुबा दिया हमने। जब हमारी सुनी नहीं जाएगी, देश में अस्सी परसेंट किसान है, सरकार कहाँ से बन गई? सरकार बनाने में किसान का अहम योगदान था कि पुरानी सरकार ने किसान को ठगा, लेकिन ये तो उससे बड़े ठग निकले, इन्होंने तो उससे ज्यादा ठगी कर दी किसान की। किसान की बात नहीं सुन रहे। तेरह दिन हो गए आज किसान रोड पे पड़ा है ठंड में।
क्या पांच दौर की बात हो चु, हो तो चुकी है, क्या लगता है?
पांच दौर की बात हो चुकी है, खड़े जीरो पे है ना।
जो जिस पांच दौर की बात में
भाई दौर में समझ के हम ये पांच दौर की मतलब दौर की तो एक घंटा में बात हो जाएगी जी, जो दौर और और वार्ता आरता लगा रखी ना, एक घंटे की बात है ये, एक घंटे में घोषणा हो जाएगी, एक घंटे में सारी बात हो जाएगी। बेवकूफ़ बनाया जा रहा है किसान को। और मैं भी आगाह कर देना चाहता हूँ सरकार को कि अब किसान बेवकूफ़ नहीं है, वो भूल होगी उनकी वो बे, बेवकूफ़ मानना ना। किसान बिना कुछ लिए यहाँ से लौटेगा नहीं, चाहे महीना एक हो जाए, दो हो जाए, चार हजार साल हो जाए, यहाँ से बिना ले लौटेगा नहीं।
हमें तो इस सरकार की भौंस काटनी,
आर पार की होगी, यहाँ आर पार की होगी।
हमें तो इस सरकार की भौंस काटनी लोट रे शांति प्रिय अपना आंदोलन चलावेंगे, हमें बिल्कुल परेशानी नहीं है। पर यह जो है तानाशाह सरकार है या किसानों की नहीं, क्या जरूरत थी पढ़ने की।
देखा जैसे आपने कि तीनों तीनों बिल वापस ना हुए तो किसान यहाँ डटे रहेंगे, सालों डटे रहेंगे। जैसे कहना है कि तैयारी के साथ आए हैं। क्या एक लाइन में पूछूंगी मोदी सरकार से क्या कहेंगे, एक लाइन में क्या?
मोदी सरकार से कहेंगे, मोदी सरकार इन किसानों की बात सुनो और अपने तीनों अध्यादेश वापस लो जो कि किसान विरोधी हैं।
आप क्या कहेंगे सर?
हाँ यही है, तीनों अध्यादेश वापस ले जाए और
संशोधन तो हो रहा है सर कि इसमें वापस ही जाएंगे तभी आप हटेंगे।
झूठ बोल रहे, झूठ बोल रहे, झूठ बोल रही सरकार, झूठ बोल रही।
एम एस पी को कानून में लाया जाए, एम एस पी कानून में लाया जाए, जो एम एस पी पर न खरीदे उसे जेल भेजा जाए।
लिखित में दो, लिखित।